नाइमा जान रहे हैं 1979 में असम में ब्रह्म पुत्र में जबर्दस्त बाड आई जोराट का जो इलाका है न वहाँ पर एक लड़का था जादो पयांग 16 साल का लड़का उसमें उसने देखा कि बाड में जारो जारो साप मरे पड़े वह ताजूब हो गया कि यह क्या हो रहा है दुनिया भरके जीव जन्तु सब मरे पड़े हैं उससे रहा नहीं गया उसने पूछा तो बोला कि बही अपने याज बंजर जमीन है यहाँ पे अपने लोगों ने कोई पेड़ पोदे नहीं लगाये हैं और बाड आती है तो पूरा का पूरा पहा के लिजाती है और हमने सब पेड़ काट डाले हैं उस 16 साल के लड़के के मन में आया कि मुझे पेड़ लगाना है वो दिन्थार आज का दिन है उस लड़के ने क्या किया कि गया पहले फोरस्ट डिपाट्मेंट के पास और पूचा के भई आपको मेरी एल्प कर सकते हो तो उन्हों न बला यहां बंजर जमीन है यहां कुछ नहीं हो सकता दीरे दीरे वो 1979 में स्टार्ट किया यह करता ही रहा एक आप अंदर दे लगए एक साल पांस साल दस साल पंदरा साल तीस साल तक 2009 तक किसी को मालूम नी हिंदुस्तान में एक आदमी क्या कर रहा है वो आदमी 30 साल तक पेड़ी पेड़ लगा ता रहा सुबह से शाम तक उसकी रोजी रोटी उसके गाये वगए थी उसके मिल्क से चल जाती थी पर 30 साल तक और कितना उतने आप दुनिया का सबसे बड़ा फॉर सिंगल मैन तेरे सो साट एकड़ का यानि आपका नियुवार्क का सेंटर लॉक देखो तो तीन से पिछे तो हेक्टर का है तेरे सो साट हेक्टर का अकेले ने बना दिया और उस व्यक्ति को बात दुनिया में चिपी रह जाती 2009 में जितु कलिता करके एक लड़का वो उदर से आया उसने देखा यार एक साइड में कहां से यह जंगल आ गया वह अंदर गया तब उसने देखा कि एक आदमी यह काम कर रहा है तो उसने वहां लोकल न्यूस पेपर्स में बगरा जब यह स्टोरी बार आई तो 2012 में ज्वालनार नहरु उनिवर्सिटी में उनको गुलाया गया और वहां फिर फिर इनको फॉरेस्ट में आफ इंडिया का एवार्ड दिया गया फिर डग्टर अब्दुल कलाम आजाद जो अपने प्रेसिडेंट थे उनको मालूम पड़ा उन्होंने उसकी धाई लाक रुपिय से फाइनेंशिल हेल्प की और बहुत दुनिया का सबसे बड़ा फॉरेस्ट में इंडिया में है और वह व्यक्ति अकेला 1360 हेक्टर में लखों लखों पेड लगा चुका है और वहां आज की डेट में हीरन वहां पे टाइगर बेंगाल टाइगर सौप एलिफेंट आते हैं जो हर साल वहां छे मेने के लिए रहन पंची वहां पे आते हैं तो अगर एक आदमी अगर चाहे तो क्या कर सकता है यह अपने को देखने को मिलता है इसलिए अकेले का भी होंसला कभी नहीं तोड़ना चाहिए और अच्छा काम है वो करते रहना चाहिए दुनिया के लिए उस आदमी की जो मिसाल है न ऐसा कोई प्रत्री पे आज की रेट में साड़े साथ सा करोड़ लोग में ऐसा एक भी आदमी नहीं है जो जाने में इनकी कोई मुकाबला कर सके सिंगल आदमी ने लाखो पेड लगवा दिये हैट्स आप टुई हूँ